मद्धप्रदेश सरकार कोरोना संक्रमन की वज़ह से बेसहारा हुए बच्चो और परिवारों को मुफ्त राशन, परिवारों को पेंशन और बच्चो को निशुल को शिक्षा जैसी सुमिधाय देगी सियम शिवरा सिंग चोहान ने इसकी घोशना की है कोरोना संक्रमन में अपनों को खोच चुके परिवारों को इस तरहां की मदद देने वाला मद्धप्रदेश देश का पहला राज बन गया है सियम शिवरा सिंग चोहान ने कहा ऐसे बच्चे जिनके परिवार से पिता का साया उठ गया है कोई कमाने वाला नहीं बचा है ऐसे परिवारों को पांच हजार रुपए प्रती महा पेंशन दी जाएगी ऐसे सभी बच्चों की शिक्षा का निशुल्क प्रवन किया जाएगा ताकि वे अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रख सकें उन्होंने कहा पातरता ना होने के बावजूत भी ऐसे परिवारों को मुफ्त राशन भी दिया जाएगा अगर इन परिवारों में कोई सदसे ऐसा है या पती नहीं रहे तो उनकी पत्नी काम धंदा करना चाहे तो उनक तो सरकार की गरेंटी पर बिना ब्याज का कर दिया जाएगा शिवरा सिंग चौहान ने कहा कि कोरोना महामारी ने कई परिवारों को तोड़ कर रख दिया है कई परिवार ऐसे हैं जिनके बुड़हापे की लाथी के सहारे चिन गए हैं कुछ परिवार ऐसे हैं जिनमें मास जिनके परिवार से पिता का साया उड़ गया है, कोई कमाने वाला नहीं बचा है, ऐसे परिवारों को 5,000 रुपे प्रतिमा पेंशन दी जाएगी। बच्चों के सिर से अपने पालक, अपने पिता, अभिवावक का साया उठ गया है। कोई कमाने वाला नहीं बचा, घर में कोई कमाने वाला नहीं है। ऐसे परिवारों को 5,000 रुपे प्रतिमा पेंशन दी जाएगी। ताकि बच्चों को जीवाने आपन के लिए परिशान ना होना पड़े। ऐसे सभी बच्चों के सिख्षा का निसुल्क प्रवंध किया जाएगा। ताकि वो अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रख सके। पात्रता ना होने के बावजूद भी ऐसे परिवार को स्री रासन दिया जाएगा। ताकि भोजन का इंतजाम हो सके। और अगर इन परिवार में कोई सदस्य ऐसा है। या पत्ती नहीं रहे तो हमारी बहन कोई उनकी पत्नी ऐसी है। कि जो काम धंदा करना चाहे तो उनको सरकार की गारंटी पर बिना ब्याज का रिन काम धंदे के लिए उपलब्ध करवाया जाएगा। कि संगित की स्वर लहरीओं से सांस्कृत काने बाने तैंता कि तरशे जोपडी मिधा करे है। पक्दंडीयों से सडकों तक गाउं से शहरों तक व्यापार से उद्ध्योगों तक राज़्डीती से उट्नीती तक दखन्नीव्ज आपके हथ आप देख रहे हैं दखन्नीव्ज